उज्जैन जिले में देर रात कोरोना वैक्सीन के स्टॉक का प्रवेश हुआ है। कोविशील्ड के 15,000 वैक्सीन डोज उज्जैन पहुंचे हैं। सबसे पहले हेल्थ वर्कर को 16 जनवरी से लगाना शुरू किया जाएगा। 7000 स्वास्थ्य कर्मियों को टीके लगाए जाएंगे। 7000 कोविशील्ड दूसरे डोज के लिए सुरक्षित रखे जाएंगे। पुलिस सुरक्षा में जिला अस्पताल के स्टोर रूम में रखाए गए हैं कोविशील्ड वैक्सीन। पूरे प्रदेश में बेसब्री से हो रहा था कोरोना वैक्सीन के आने का इंतजार बुधवार रात को खत्म हो गया। शाम को भोपाल में वैक्सीन पहुंचने के बाद उज्जैन के लिए भी वैक्सीन भेजी गई। जिले में पहली खेप में 15,000 डोज उज्जैन को मिले हैं। सीएमएचओ डॉक्टर महावीर खंडेलवाल ने बताया कि आगर रोड स्थित जिला टीकाकरण कार्यालय पर देर रात को पहुंचे टीके फ्रीजर में सुरक्षित रखाए गए हैं। टीकों को 3 डिग्री सेल्सियस तापमान में रखा गया है। वैक्सीन की सुरक्षा के लिए कार्यालय पर पुलिसकर्मी भी तैनात किए गए हैं। उज्जैन जिले में 16 जनवरी से टीकाकरण शुरू हो जाएगा। फेज 1 में पहले भाग में चिन्हित डॉक्टर, नर्स सहित अन्य हेल्थ वर्कर को टीका लगाया जाएगा। इनकी संख्या करीब सात हजार है। इन्हीं लोगों के लिए सात हजार टीके और सुरक्षित रखे जाएंगे। पहले सभी को 5 दिन में टीके लगाए जाने थे, लेकिन शासन के आदेश के बाद अब सावधानी पूर्वक 25 दिनों में टीके लगाए जाएंगे। स्वास्थ्य कर्मियों के टीकाकरण के बाद फ्रंटलाइन वॉरियर, 50 वर्ष से अधिक उम्र के लोग और अन्य गंभीर बीमारी से ग्रसित लोगों को टीके लगाए जाएंगे। टीकाकरण के लिए जिले में कुल 35 बूथ तैयार किए गए हैं, जिसमें 52 दल अपनी सेवाएं देंगे।
उज्जैन में आज बड़ा सौभाग्य की बात है, उज्जैन में कोविशील्ड वैक्सीन के हमें लगभग पंद्रह हजार से ऊपर डोज प्राप्त हो गए हैं। जैसा कि <clears throat> ऊपर से निर्देश है कि जिसको भी पहला डोज लगे उसका सेकंड डोज सुरक्षित रखा जाए, तो लगभग सात हजार लोगों के हमें डोज प्राप्त हो चुके हैं और निकट भविष्य में और डोज प्राप्त होने की संभावना है। गवर्नमेंट ने अपना पूरा प्रोग्राम रिवाइज किया। पहले हम फास्ट पेस पे चलने वाले थे, जिसमें पाँच दिन में सभी स्वास्थ्य कर्मियों को डोज कोविड वैक्सीन देना थी, लेकिन अब शासन के निर्देशानुसार लगभग पच्चीस दिन में हम सभी स्वास्थ्य कर्मियों को कोविशील्ड का डोज देंगे। उसके बाद अगला प्रोजेक्ट हमारा शुरू होगा, जिसमें अन्य को, कोरोना वॉरियर को ये कोविशील्ड का डोज देंगे। हमारे पास में पर्याप्त सुविधा, हम एक लाख डोज तक सुरक्षित रख सकते हैं। पंद्रह हजार तो बहुत मामूली सी कैपेसिटी है, उसकी पूरी सुरक्षा की और उसके टेम्परेचर को मेंटेन करके रखने की हमारे पास में पूरी सुरक्षा और पूरी व्यवस्था है। जैसा कि आपने भी देखा, हमारे इम्यूनाइजेशन ऑफिस में लगभग अट्ठारह I L R है और ये तो तीन I L R में सभी डोज सुरक्षित हो गए।